हेलो दोस्तों मैं में आपका स्वागत करती हूं आज मैं बना रही हूं जैपूर के मश्वूर चमचम गजक बना रही हूं तो इसके लिए मैंने एक बॉल मैंने और तिल लिये हैं मैंने घ्ञां काझमAl पैसर मेंचम statue A कप मैंने दील लिए हैं ये देखिये ये मैंने लिए सफेड इसको साफ करके मैंने बिन गर्रास export ख़का उसके बार मैं इसको तलमाइब और एक मकंप में घूल लिया ठोड़ के तो कंवांस गैस में गैस ओन करके गैस में मैं इसको फ्राई करूँगी थोड़ा सुका तल लूँगी अच्छी तरह से यह देख लिजिए यह देखिए यह मैं देखे थोड़ा सा इसको तल लूँगी तोड़ा सा गरम कर लूँगी चीटक नी तक मैंस को तोड़ा सा घून लूँगी कि जब तक चीट-चीट करेगा तब तक मैं भूजू भी इसको खाली चलाते हुए इसका फ्राई करना है फ्राई ने करना है सुखा इसको यह चीट-चीट करेगा तब तक मुझे को चलाते रहना है चलाते हुए मुझे इसको दिलाते हुए इसको पकाना थुरा पक जाने के बात कलर चेंज होगा तब मैं आज़ा होंगी यह देखिए कलर चेंज हो गया इसका अब मैं गैस बंद कर दूँगी इसका कलर चेंज हो गया है इसका कलर चेंज हो गया है यह फूल गया है अब अब मैं ठंडा हो जिनने के बाद फिर मैं आऊंगी यह देखिए मैंने एक कप तिल को आधा मिक्सिजार में रखा है और आधा मैंने इस तरह से हटा लिया है अब इसमें मैं एक कप यह गुर्द होंगी एक कुट डालके कि इसको पीसना है मुझे मैं थोड़ा थोड़ा करके कि पीसोंगी डालके कि थाज़ा थे खीजार में पीसोंगी दोड़ा थेखिए और फेच्छी अचिज़ में फेच्ट कर बेंगान, क्या धदिता है दो रखाते हम प्रूशील कपते हैं प्रभ झेल प्राब्रा लिए प्राब्राब्राब में हुड़ाँ कि अ कि अ अ कि अ अ कि अ इस तरह से मैं पीस लिया ओके अब मैं चलूंगी उधर अब मैं कैस चलूंगी इसमें एक चमच में खी देना है अब मैं यह कुमेंट हो जाने जी यह है मैं अब मैं यह गुर्प इस एक चाहर बहुत है उन्या देना है अबसको बेड़े दोगी अब में ये बड़ी लाइचा है थुरसा कूटकी रक्की थी बड़ी लाइचा है बड़ी लाइचा है बड़ी लाइचा है बड़ी बड़ी लाई डिप कि अब में इस एक ट्रे में थोड़ा सगी लगा दूंगी अब मैं इसको गैस गैस बड़ करेंगे है अब मैं इसको गैस गैस बड़ करेंगे है कि यह टो की तरह हो गया है कि अब मैं इसको अब कर दोगे कि अब मैं लग ओ ओ गी तरह हो गया है इसमें किले अबगी अबियदू कि कि अलुएन कि अновती प्रेजैन कि उसे उसे कि उसे के उता नहीं विंदों नहीं कि उस ओप इस आए नहीं कि उता कि उड़ रखी है कि उसे आए कि उसे के जब कि उता है ऑग पाई है अब इसमें मैं जरा सघी लगा कि घी लगा ही हुआ है बहुत था बेसा ज्यादा पतला नहीं करूँगी भी लगा ही झाल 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 यह देखिए मेरा चम-चम कजग तयार है मैंने बहुत पतली रखी है मोटी ने रखी है और बहुत ही नरम हुआ है इस तरह से मैंने चम-चम कजग तयार किया है आप अपने घर में ट्राइ कीजिए ज्यादा मोटी ने बने पतली बनाई यह इस तरह से चम-चम कजग जैपूर का मशूर चम-चम कजग ओके चम-चम कजग है यह देख लीज़ ओके एक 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 झाल